इंग्लिश में क्लास टेंथ की चैप्टर है Glimpses of India. ग्लिम्स का मतलब होता है झलकी और ग्लिम्सेस का मतलब झलकियां। Glimpses of India का मतलब होगा भारत की झलकियां। इस यूनिट में तीन डिफरेंट चैप्टर्स तीन अलग-अलग स्टेट्स के किसी न किसी स्पेशल यूनिक फीचर को शोकेस करते हैं। और इसी यूनिट के अंडर में हमारा एक चैप्टर है A Baker from Goa, जिसे लिखा है लूसियो रॉड्रिक्स ने। इस पूरे वीडियो में हम 315 वर्ड्स के 20 पॉइंट्स में इस पूरे chapter a baker from Goa को सम अप करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना डिले किए। मैं हूं शिशिर और आप देख रहे हैं Englishpage. The author describes the childhood memories, cherishing memories of bakers. जो ऑथर है इस चैप्टर के, वो बचपन की यादों को अपने शेयर करते हैं। और ये बचपन की किन से रिलेटेड यादें हैं? ये बचपन की यादें इनकी बेकर्स से रिलेटेड हैं। बेकरी, बेकर्स आपने जरूर सुना होगा। बेकरी से रिलेटेड वर्ड है बेकर्स, और बेकिंग होती है वहां पर, यानी कि जहां पर केक बनाने का काम या ब्रेड बनाने का काम या पैनकेक्स बनाने का काम होता है, उस जगह को बोलते हैं बेकरी और इसे बनाने वाले को बोलते हैं बेकर्स। नैरेटर कहते हैं कि गोवा के एल्डर्स जो हैं, the elders in Goa are nostalgic about Portuguese and their famous loaves of bread. Goa के जो बड़े बुजुर्ग हैं वो अक्सर पुर्तगालियों के उन पुरानी यादों में खो जाते हैं और उनकी फेमस ब्रेड मेकिंग की आर्ट की तारीफ करते हैं। आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया में आने वाले कॉलोनाइजर्स, यानी जिन्होंने भारत को उपनिवेश बनाया, विदेशियों में सबसे पहले पोर्टुगीज थे और इंडिया को सबसे लास्ट में छोड़ने वाले कॉलोनियल पावर्स में से भी आखिरी पोर्टुगीज थे, जिनके कंट्रोल में गोवा, दमन और दीव था। आपको मुझे आंसर ये करना है कि पोर्टुगीज ने फाइनली गोवा, दमन, दीव को किन ईयर्स में छोड़ने का फैसला लिया इंडिया, यानी कि यूं भी कह सकते हैं कि गोवा, दमन, दीव भारत का हिस्सा किस वर्ष बना। आपको ये आंसर गूगल करके बताना है। तो ये चैप्टर पे आते हैं। एक्चुअली में गोवा में रहने वाले पोर्टुगीज ने बेकिंग को काफी एनरिच किया, बेकिंग की परंपरा को काफी समृद्ध किया। तो चूंकि वो वहां पर थे और वहां के बेकिंग इंडस्ट्री को उन्होंने प्रभावित किया, तो जो बड़े बुजुर्ग पोर्टुगीज बेकिंग को देखा था उन्होंने, उसे बड़े शौक से याद करते थे।
नैरेटर बताते हैं कि ये बेकिंग के प्रोसेस में तीन तरह के प्रोफेशनल्स थे। कौन-कौन से? मिक्सर्स, मोल्डर्स और बेकर्स। तो चलिए बताता हूं तीनों प्रोफेशनल्स के बारे में थोड़ा सा। मिक्सर्स का काम होता है दोस्तों, जो फ्लोर होता है यानी कि जो मैदा या आटा होता है उसको नीड करके यानी कि गूंथ करके डो बनाते हैं, सना हुआ आटा। मोल्डर्स का काम होता है मोल्ड्स में, मोल्ड्स का मतलब साचा या ढांचा, सांचों में अलग-अलग साइज और शेप में उस डो को शेप करते हैं। और फाइनल वर्क होता है बेकर्स का, बेकिंग का काम करते हैं, यानी कि आग में इस मोल्डेड डो को सही टेम्परेचर पे सही टाइम फ्रेम तक रख करके फिर निकाल लेते हैं। तो ये तीन तरह के प्रोफेशनल्स होते हैं। इस चैप्टर में एक लाइन लिखी गई है, the fire in the furnaces has not yet been extinguished, जिसका मतलब होगा कि उन फर्नेसेस की आग आज तक एक्सटिंग्विश नहीं हुई है। यहां दो वर्ड्स हैं, एक है एक्सटिंग्विश और दूसरा है फर्नेस। फर्नेस का मतलब होता है आग की भट्टी, जिसे आप किल्न भी कर सकते हो, और एक्सटिंग्विश का मतलब होता है पुट आउट, यानी कि बुझाया जाना। आपने तमाम बिल्डिंग्स में लाइक स्कूल्स एंड हॉस्पिटल्स में फायर एक्सटिंग्विशर तो जरूर देखा होगा, यानी कि एक्सटिंग्विश करने वाला, एक्सटिंग्विशर यहीं से बना वर्ड है दोस्त। इस चैप्टर में लिखा है the fire in the furnaces has not yet been extinguished. It simply means कि बेकिंग की इंडस्ट्री आज भी गोवा में बड़ी पॉपुलर है। It is still popular in Goa. अब बात करते हैं नैरेटर अपने बचपन की उन दिनों की जब सुबह सुबह ये बेकर्स अपने बेक्ड आइटम को बेचने आते थे, और वो लिखते हैं the thud and jingle of the traditional baker's bamboo heralding his arrival. देखिए दो वर्ड्स, तीन वर्ड्स यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे हैं। थर्ड, जब किसी भी सॉलिड को किसी सरफेस पे गिराते हो तो जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसके लिए एक ऑनोमोटोपोइक एक्सप्रेशन है थर्ड, ठीक है, यानी साउंड प्रोड्यूसिंग वर्ड है थर्ड। जिंगल भी साउंड प्रोड्यूसिंग वर्ड है, पर किस तरह के साउंड को रिप्रेजेंट करता है? ग्लास अगर ग्लास से टकराए या मेटल मेटल से टकराए तो जिंगल की साउंड आती है। तो जब वो अपने बेकिंग आइटम्स को बेचने आते थे तो क्या करते थे, बैम्बू साथ में लाते थे, यानी बांस साथ में लाते थे और उसको थर्ड और जिंगल करते हुए बजाते हुए आते थे। And it heralded his arrival, और ये इस तरीके से अपने आने की सूचना देते थे मोहल्ले के लोगों को।
कुछ वर्ड्स हैं जो मैंने आपके लिए यहाँ पे बता रखे हैं। हेराल्ड का मतलब होता है अनाउंस या प्रोक्लेम करना, और जब ये वर्ब होता है तब इसका मतलब ऐसा होता है। बट जब ये नाउन होता है हेराल्ड, तो herald as a noun simply means a messengers who bring some important news. एक ऐसा मैसेंजर जो बड़ी महत्वपूर्ण खबर को लेकर आया हो, उसे बोलते हैं हेराल्ड। तो क्या पोर्टुगीज के जाने के बाद बेकिंग इंडस्ट्री खत्म हो गई वहां से? तो नैरेटर बोलते हैं bakers still continue their family profession. नहीं, बेकर्स आज भी अपनी फैमिली के प्रोफेशन को कंटिन्यू किए हुए हैं। और इन बेकर्स के लिए एक बड़ा स्पेसिफिक नेम हुआ करता है गोवा में, उन्हें बोला करते थे Pader.
पोर्टुगीज में इसे पदे बोलते हैं।
राइटर्स ये बताते हैं कि किस तरह से ये जो पैडर्स थे यानी कि बेकर्स थे, किस तरीके से ट्वाइस अ डे विजिट करते थे इन लोगों को। पहली बार इन द मॉर्निंग जब वो अपने आइटम्स को बेचने आते थे, और second time when they return after sale, जब वो पूरे सामान को बेच लेते थे, शाम को रिटर्न हो रहे होते थे, तब वो आते थे। नैरेटर का कहना है कि जब ये बेकर्स आते थे और ये इनका जिंगल और थर्ड जो था वो बच्चों को बड़ा अपील करता था और उन्हें नींद से जगा दिया करता था। पर क्या ये ब्रेड कलेक्ट करने जाते थे? नैरेटर का कहना है नहीं, breads were collected, loaves of bread were collected by servants. वो तो नौकर इकट्ठा करते थे, नौकर लेते थे बेकर्स से। फिर बच्चे क्यों जाग जाते थे? They used to wake up for choosing their bread bangles. Actually में ब्रेड का बैंगल शेप में, बैंगल का मतलब होता है कंगन, तो कंगन के शेप में गोल गोल ब्रेड होते थे, वो बड़े खूबसूरत तरीके से बनाता था और वो बच्चों को बड़ा अपील करते थे, बच्चे उन्हें लेने के लिए दौड़े भागे चले जाते थे। तो loaves were meant for elders and bangle for children. अब बात करते हैं नैरेटर गोवा की परंपरा में किस तरह से ये ब्रेड मेकिंग का आर्ट घुस चुका है, एक इंट्रिंसिक पार्ट बन चुका है। तो नैरेटर बोलते हैं एक तरह की ब्रेड होती है जिसे बोलते हैं बोल, और ये मैरिज सेरेमनी में, वेडिंग गिफ्ट्स में बड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है बोल को। बोल क्या है? एक तरह की स्वीट ब्रेड है, मीठे ब्रेड है, और शादियों में इसका बड़ा महत्व माना जाता है। इवन शादी के एक और हिस्से में सैंडविच मेकिंग का आर्ट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, और ये सैंडविच कौन बनाता है? जो ब्राइड होती है उसकी मदर अपने डॉटर की वेडिंग सेरेमनी में सैंडविच जरूर बनाती है। दिस इज ए कस्टम, एक परंपरा सी है, एक कस्टम सी है कि अगर डॉटर की शादी है तो उनकी मदर उनके लिए सैंडविच बनाएंगी। तो आप इससे समझ सकते हो कि किस तरह से बेकिंग की जो आर्ट है गोवा की कस्टम एंड ट्रेडिशन का इंट्रिंसिक पार्ट बन चुकी है। एक और बात नैरेटर बोलते हैं कि केक्स एंड बॉलिनहेज क्रिसमस और अदर फेस्टिविटीज का एक रेगुलर पार्ट है। उनके क्यूजिन का या फिर उनके डिजर्ट का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है केक्स एंड बोलिन्हास। अगर कोई फेस्टिविटी है या क्रिसमस जैसा फेस्टिवल है तो वो जरूर बनेगा। एक टेक्निकल टर्म आपने Pader पढ़ा था, Pader के अलावा एक और वर्ड है Kabai. Kabai जो था एक स्पेशल ड्रेस था बेकर्स का और ब्रेड सेलर्स का। वो Kabai ड्रेस पहनकर ही आते थे। Kabai होता कैसा था? It was a single piece of long frock that reaches down the knees. एक सिंगल लॉन्ग फ्रॉक होता था जो घुटनों तक पहुंच जाता था, उसे Kabai बोलते थे। और इसी वजह से कभी-कभी क्या होता है कि आज भी गोवा में अगर कोई हाफ पैंट ऐसी पहने जो बिलो नहीं जाए तो लोग उसको Pader कहने लगते हैं, क्योंकि Pader ही Kabai पहनते थे। तो ह्यूमरस तरीके से उसे बोलते हैं Pader हो क्या तुम। बेकर्स जो थे वो महीने दिन तक घरों में सप्लाई देते थे ब्रेड और जो भी केक्स जो भी बनाते थे वो, और ये बिल्स जो थे वो लास्ट में by the end of the month collect करते थे। अच्छा, ऐसा आपके यहाँ न्यूज़पेपर हॉकर भी करता है और मिल्क मैन भी करते हैं, दूध वाले भैया भी करते हैं, तो वैसे बेकर्स भी किया करते थे। तो इस पूरे महीने का हिसाब वो कहाँ लिखते थे? They used to write it down on the wall with the pencil. Actually वो वॉल पे पेंसिल की मदद से हिसाब किताब लिखा करते थे। बेकिंग उन दिनों बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस था, और ये बात कैसे मालूम चलती है? क्योंकि बेकर्स की फैमिली और सर्वेंट्स बड़े ही हैप्पी और प्रॉस्पेरस दिखा करते थे। प्रॉस्पेरस का मतलब होता है रिच, समृद्ध, तो बड़े खुश और बड़े समृद्ध दिखा करते थे। और Baker से अक्सर उन लोगों को कंपेयर किया जाता था जिनकी अपीयरेंस जैकफ्रूट जैसी हो। कटहल देखा है, किसी तरह से साइज निकल जाती है, यानी कोई भी व्यक्ति जो ओबेसिटी का शिकार हो रहा हो, मोटा हो रहा हो, ओबिस हो रहा हो, उसको लोग अक्सर Baker कह दिया करते थे कि तुम्हारी अपीयरेंस तो जैकफ्रूट जैसी होते जा रही है, तुम बिल्कुल Baker हो गए हो। तो ये सारे पॉइंट्स थे इंपॉर्टेंट। अब यहाँ कुछ वोकैब की कुछ इंपॉर्टेंट और वर्ड्स हैं दोस्तों जो आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। देखिए, पेन पोर्ट्रेट का मतलब होता है पेन स्केच या रेखा चित्र, जो इस चैप्टर में आया हुआ है। रिमिनिसिंग का मतलब होता है रिकॉलिंग द पास्ट, अतीत को याद करना। एक रिमिनिस वर्ड से मिला हुआ ये नाउन है, रिमिनिस वर्ब है, इसका सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में बस डी लग जाता है। It simply means to recall the past. Vanish एक और वर्ड आया इस चैप्टर में, बड़ा इंपॉर्टेंट है। वैनिश मींस डिसअपियर, गायब हो जाना। एक्सटिंग्विश मैंने ऑलरेडी बता रखा है। फर्नेस का मतलब किल्न यानी कि भट्टी। थर्ड एक साउंड होता है जो किसी भी सरफेस पे कोई सॉलिड को ड्रॉप करते हो तो प्रोड्यूस होता है। जिंगल मैंने पहले बता रखा है, साउंड ऑफ मेटल और ग्लास क्लैटरिंग अगेंस्ट इटसेल्फ। और हेराल्ड का मतलब भी मैंने बता रखा था, it simply means announce. Learning comment box में मुझे ये जरूर बताइएगा कि पोर्टुगीज ने गोवा दमन दीव को कब छोड़ा और ये इंडिया का पार्ट कब बना। Thanks a lot for watching, take care and keep learning.